दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि शौमी ने लॉंच कर दिया है अपना नया OS जिसका नाम है तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि आपके Redmi 8A में आपका MIUI तक आएगा आएगा या फिर नहीं आएगा सारा कुछ मैं आज इस वीडियो में दोस्तों आपको बताने वाला हूँ तो नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से एक ने कमाल धमाल भी वीडियो में नाम है तो आपको बिना किसी बिलम क्या ये करते हैं प्यारो कि आपको जो features मिल जाते हैं आपके MIUI 12 में अगर मैं compare करूं इसको MIUI 11 से तो वो आपको काफी difference देखने को मिलेगा यहाँ ना केवल दोस्तों सिर्फ आपको fonts वगयरा, graphic वगयरा वे changes देखने को मिलेंगे लेकिन आपको features और function के साथ साथ ऐसा लगेगा जैसे आपका एक complete नए OS दे दिया गया है, चाहे मैं बात करता हूं तो उस तो आपके privacy की उसको काफी जादा improve किया गया है आपको added feature option मिल जाता है जैसे कि होगे आपका AI calling, आप AI calling किसके लिए है कि जैसे physically कोई disabled आदमी है या बोर नहीं सकता, वास सुन नहीं सकता उन लोगों के लिए है, जैसे आप कोई भी चीज text करेंगे, आपके पास कोई call आती है, आप उसको reply करना चाहते हैं, तो आप wise जो है choose कर सकते हैं, उसमें text type कीजिए, कि आप क्या उससे क्या आना चाहते हैं, जैसे आपके पास किसी का phone आई उसने बोला hello, तो आप hello बोलना आता है, प्लस आपका जो night mode आता था, वो जो है आपको improved देखने को मिलेगा, enhance देखने को मिलेगा, साथी शाहर सौमी ऐसा claim करती है, कि यह जो आपका OS है, वो काफी ज़्यादा हद तक privacy protected है, यानि आपको privacy के regarding को इसमें चिंता करने की गोई ज़रूत नहीं, अगर मैं compare योगे इसने rainland के android system privacy protection test को भी pass किया है, जिसका यह मतला भी कि इसको काफी secure बना देता है, अब मैं इसके अगर कुछ अच्छे features की बाग करूँ, आपके इसी privacy से related, तो आप सब को पता ही है कि अगर आप को इसा भी app use करते है, तो उसमें सबसे पहले आपको मांगता है permission, कि ये अगर आप ये app use करना चाहते है, तो आपको ये permission देनी होगी, जैसे आप समझ लिए कोई camera app use कर रहे हैं, आपको camera देना पड़ेगा, प्लस आपको recording के लिए mic वगेरा भी देना पड़ेगा, permission आप ये सब allow कर देते हैं, तब जाकि वो app और करता है, और कई app ऐसे होते है जो आपके locations पगेरा को use करते हैं, so अब आपके पास एक feature रहेगा कि आप उस app को जब तक चला रहे हैं, तभी तक उसको एक बार के लिए दे दीजे permission कि हाँ, allow once मैं कर दे रहा हूँ, अब एक बार इस्तमाल करने के बाद ये दुबारा मेरे permission का इस्तमाल नहीं कर सकता है, ये option आपको मिल जाएगा, साथी साथ आपको ये भी option देखने को मिल जाएगा, कि जब तक आप उस app पे हैं, तभी तक वो permission work करेगा, जैसे ही आप आपको बंद कर देते हैं, वैसे permission deny हो जाएगा, उसके साथ फिर आपके पास एक और situation दोस्तों create होती है, कि आप जैसे कोई इसको मैं बार-बार permission दो, क्योंकि बहुत सारे app ऐसे होते हैं, जिनको आपको permission देनी पड़ती है, उनको background में run करने के लिए, उन apps के लिए भी आपके पास एक और option देखने को मिल जाता है, यानि काफी इसमें आपको काफी जादा अच्छे features देखने को मिलेगे, इनका पर notification आजाएगा, यह app आपके इस particular permission का इस्तेमाल कर रहा है, आपके location का इस्तेमाल कर रहा है, अगर आप इसको चलने देना चाहते हैं, तो बिसक चलने देजिए, अगर आप इसको बंद करना चाहते हैं, तो आप बंद कर सकते हैं, तो यह option आपको मिल जाता है, अब दोस्तों 3 categories में devices को differentiate किया है जैसे आपका 1st category हो गया, 2nd batch हो गया, उसके बाद 3rd batch तो 3 batches में divide किया गया है जिसमें आपके 1st 2nd में कुछ devices आजाते हैं जब इनमें समय roll out हो जाएगा उसके बाद आपको 3rd वाले में मिलेगा उसके बाद 2-3 महीने 2nd वाले को लगेगा, फिर 1st वाले को मतलब 1st 2nd मिला करके जुलाई एक सितमबर तो अप्टूबर की आज पास जो है आपको शुरू हो जाएगा 2nd batches में मिलना, लेकिन उसके 2-3 महीने बाद जब सारे devices का complete हो जाएगा, यानि सारे devices को मिल जाएगे 1st और 2nd batch वाले को तब आपके Redmi 8 में भी आएगा और ROMS वागेर अबलेबल हैं, हाला कि वह बहुत सारे smartphone के लिए नहीं है आप कुछी particular smartphone में आप उसको इसली use कर पाएगे तो मैं यही कहूँगा का आप कुछ दिन वेट कर लीजिए 8-9 महीने और उसके बाद आपको जो है update देखने को मिल जाएगा तो बस दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही आपको वीडियो पसंद आगया होगा अगर आपको मेरे वीडियो पसंद लाक कर दीजिए